योगी आदित्यनाथ का विपक्ष पर निशाना, कहा राम विरोधी हैं विपक्ष के लोग। विवेक जी, नैरेटिव क्या विपक्ष का उलझ गया है? 400 BJP आएगी या फिर नहीं आएगी?
नहीं आएगी। नैरेटिव क्या है? Prime minister, honourable prime minister भी नर्वस है। राम मंदिर का एक मुद्दा खेला गया था और प्राण प्रतिष्ठा की गई थी, सोचा गया था सारे हिंदू पोलराइज होंगे, नहीं हो रहे हैं। आज जो इंटरव्यू न्यूज 18 को दिया ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर में, उसमें कह रहे थे कि साहब मेरी एक गलत छवि मुसलमानों को प्रस्तुत की गई, आज मुस्लिम तुष्टिकरण की बात नहीं कर रहे हैं, पहले ज्यादा बच्चे करने वालों की बात हो रही थी, आज वक्तव्य बदल चुका है। यह क्या दिखा रहा है हमको? और आप ही के चैनल पे, एस्टीम्ड चैनल है आपका, बहुत बड़ा इंटरव्यू था, मैं भी सुन रहा था, और वो, वो चाहते थे कि आपके चैनल के माध्यम से एक मैसेज दें माइनॉरिटीज को, लेकिन ये क्या दर्शा रहा है कि BJP बैकफुट पे आ चुकी है। अमीश जी, ये मानना पड़ेगा, जब आप परफॉर्म कंसिस्टेंटली नहीं करेंगे, सिर्फ इमोशनल इश्यूज पे आकर के पोलराइज करने के इश्यूज पे आप आएंगे, एक लिमिट के बाद जी जी
जी, लेकिन देखिए दो दो फैक्ट है, दो फैक्ट है। मैंने तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछा भी कि अब आप जिक्र नहीं कर रहे 400 प्लस का, उन्होंने बोला मैं तो कल ही जिक्र करके आया हूं। और मैं आपको बताऊं, मैंने प्रधानमंत्री रोली मोदी की रैलीज को ट्रैक करा, प्रधानमंत्री मोदी बोल रहे हैं, गृह मंत्री amit shah बोल रहे हैं, जगत प्रकाश नड्डा बोल रहे हैं।
जी जी जी
क्या आपको लगता नहीं है कि अब विपक्ष का नैरेटिव यह है कि BJP का 400 नहीं आ रहा, लेकिन सरकार तो आ रही है, फिर नैरेटिव ये है आप लोगों का?
नहीं, इनकी नहीं, नैरेटिव नहीं है। नैरेटिव में तो कई Congress के बड़े नेताओं ने कहा था, एक ने तो कहा था डेढ़ सौ ही सीट आएगी, दूसरा ने कहा था 180 सीटें आएंगी। तो वो कौन क्या कहता है, मेरे ख्याल से एक मैच्योर डेमोक्रेसी में, हाँ, वो मैं, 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 मैं खुद जी
कहिए वो तो मानी जाए। विवेक भाई, विवेक भाई कहिए वो बात जो मानी जाए। अब लेफ्ट बोले हमारी 50 सीटें आएंगी पूरे देश के अंदर, नहीं कोई मानेगा ना आज की तारीख के अंदर, माने कोई नहीं मानेगा 50 सीटें आएंगी लेफ्ट की।
जी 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 देखिए, मैं देखिए अगर आप ये कह
देवेंद्र फडणवीस ने बहुत बड़ी बात बोली अपने इंटरव्यू में, कुछ मिनट बाद देखिए बहुत बड़ा इंटरव्यू। उद्धव ठाकरे अपना मानसिक संतुलन खो बैठे हैं।
जारी रहेगी।
विवेक जी, नैरेटिव क्या विपक्ष का उलझ गया है? 400 BJP आएगी या फिर नहीं आएगी?
नहीं आएगी। नैरेटिव क्या है? Prime minister, honourable prime minister भी नर्वस है। राम मंदिर का एक मुद्दा खेला गया था और प्राण प्रतिष्ठा की गई थी, सोचा गया था सारे हिंदू पोलराइज होंगे, नहीं हो रहे हैं। आज जो इंटरव्यू न्यूज 18 को दिया ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर में, उसमें कह रहे थे कि साहब मेरी एक गलत छवि मुसलमानों को प्रस्तुत की गई, आज मुस्लिम तुष्टिकरण की बात नहीं कर रहे हैं, पहले ज्यादा बच्चे करने वालों की बात हो रही थी, आज वक्तव्य बदल चुका है। यह क्या दिखा रहा है हमको? और आप ही के चैनल पे, एस्टीम्ड चैनल है आपका, बहुत बड़ा इंटरव्यू था, मैं भी सुन रहा था, और वो, वो चाहते थे कि आपके चैनल के माध्यम से एक मैसेज दें माइनॉरिटीज को, लेकिन ये क्या दर्शा रहा है कि BJP बैकफुट पे आ चुकी है। अमीश जी, ये मानना पड़ेगा, जब आप परफॉर्म कंसिस्टेंटली नहीं करेंगे, सिर्फ इमोशनल इश्यूज पे आकर के पोलराइज करने के इश्यूज पे आप आएंगे।
जी, लेकिन देखिए दो दो फैक्ट है, दो फैक्ट है।